Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित खबर Aravalli hills no final permission for mining be granted by four states till further orders says Supreme Court के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक के भूगोल खंड से जुड़ा है। तो आइए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। अरावली पर्वतमाला भारतीय उपमहाद्वीप की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है, जो मुख्यतः उत्तर पश्चिमी भारत के क्षेत्रों में फैली हुई है। इसकी उत्पत्ति लगभग तीन दशमलव पाँच अरब वर्ष पूर्व बताई जाती है, जो कि पृथ्वी के अत्यंत प्राचीन युगों में आती है। अरावली की पर्वतमालाएँ मुख्य रूप से गुजरात, Rajasthan, Haryana और Delhi में फैली हुई हैं। बीते दिनों Supreme Court ने इस पर्वत पर किसी भी प्रकार की नई माइनिंग अथवा खनन पर रोक लगा दी है। Supreme Court ने कहा कि अरावली की रक्षा की जानी चाहिए और Delhi, Haryana, Rajasthan और गुजरात में अगले आदेश तक इस पहाड़ी क्षेत्र में खनन गतिविधियों पर रोक लगाने का निर्देश दिया। हालाँकि इस आदेश के तहत किसी भी तरह की उन वैध खनन गतिविधियों पर रोक नहीं लगाई जाएगी जो पहले से ही वैध परमिट और लाइसेंस के अनुसार की जा रही हैं। Rajiv Gandhi Institute for Contemporary Studies के द वैनिशिंग अरावली के शीर्षक से प्रकाशित अध्ययन के अनुसार अरावली श्रेणी की 31 पहाड़ियाँ या टीले गायब हो गए हैं, यानी अरावली की 31 पहाड़ियाँ विलुप्त हो गई हैं, जिसके बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है। जस्टिस मदन लोकूर ने इस पर विशेष नाराजगी जाहिर की थी। दरअसल अरावली पहाड़ियों पर बढ़ते अवैध खनन से पर्वतमाला के अस्तित्व पर बड़ा संकट मंडरा रहा है और इससे यहाँ की जैव विविधता भी नकारात्मक तरीके से प्रभावित हो रही है। आज के इस आर्टिकल में अरावली पहाड़ी के विविध पहलुओं पर विस्तार से चर्चा की गई है। सबसे पहले समझते हैं अरावली की भौगोलिक संरचना के बारे में। अरावली पर्वतमाला का विस्तार पलनपुर गुजरात से शुरू होकर दक्षिण के रिज तक जाता है। इसकी लंबाई लगभग 800 किलोमीटर है। अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची पर्वत चोटी गुरु शिखर है, जो माउंट आबू Rajasthan में स्थित है। इसकी ऊंचाई लगभग 1722 मीटर यानी 5643 फीट है। भूवैज्ञानिक दृष्टिकोण से अरावली एक फोल्ड माउंटेन है, जो कि प्राचीन समय में टेक्टोनिक प्लेटों की गतिविधियों के कारण निर्मित हुआ था। यह पर्वतमाला धरती के शुरुआती भूगर्भिक इतिहास के विकास को समझने में महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पाई जाने वाली कुछ चट्टानें पृथ्वी के प्राचीनतम युगों की हैं। यह मुख्य रूप से धातुयुक्त चट्टानों और ग्नीस जैसी मेटामॉर्फिक चट्टानों से बनी है। गौरतलब है कि अरावली पर्वतमाला की उत्पत्ति प्राचीन प्री कैम्ब्रियन काल में हुई थी, जो लगभग 3.5 अरब से 2.5 अरब वर्ष पूर्व के बीच का समय है। इस काल को धरती के भूवैज्ञानिक इतिहास के सबसे प्रारंभिक चरणों में से एक माना जाता है।
ये पहाड़ियाँ भारतीय पेनिनसुला के मुख्य भाग में स्थित हैं और उनकी भौगोलिक स्थिति और उच्चता ने समय के साथ विभिन्न प्राकृतिक और मानव निर्मित प्रक्रियाओं को प्रभावित किया है। अरावली की उम्र और उसका विस्तार इसे भारत के सबसे महत्वपूर्ण भूवैज्ञानिक संरचनाओं में से एक बनाता है। आइए अब चर्चा करते हैं कि अरावली पर्वत का महत्व क्या है। अरावली पर्वत वो भौगोलिक संरचना है जो न केवल पृथ्वी की वर्तमान भौगोलिक संरचना को समझने में मदद करता है, बल्कि इसका ऐतिहासिक, आर्थिक और पारिस्थितिकीय महत्व भी है। सबसे पहले समझते हैं इसके ऐतिहासिक महत्व को। मानव इतिहास की दृष्टि से अरावली का क्षेत्र बहुत महत्वपूर्ण रहा है। यहाँ प्राचीन काल से ही विभिन्न सभ्यताएँ और संस्कृतियाँ विकसित हुई हैं। अरावली के आसपास के क्षेत्रों में प्राचीन काल के किले, महल और अन्य ऐतिहासिक स्मारक भी मिलते हैं, जैसे कि रणथंभौर, चित्तौड़गढ़ और कुंभलगढ़ के किले। ये किले भारतीय संस्कृति की गौरव की शान है। इस प्रकार अरावली पर्वतमाला न केवल भौगोलिक और भूवैज्ञानिक रूप से, बल्कि पारिस्थितिकी, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक रूप से भी भारतीय उपमहाद्वीप के लिए महत्वपूर्ण है। वहीं अगर इस पर्वतमाला के आर्थिक महत्व की बात करें तो यह पर्वत बहुमूल्य इमारती पत्थरों का गढ़ है, लेकिन अरावली पर्वत को सबसे अधिक नुकसान इसके आर्थिक लाभ नहीं पहुंचाया। इस इलाके में copper, lead, zinc, silver, iron, granite, limestone, marble, चुनाई पत्थर जैसे मूल्यवान खनिज पाए जाते हैं। Rajasthan के कुल खनिजों में से 90 प्रतिशत खनिज अरावली पर्वत श्रृंखला और उसके आसपास पाए जाते हैं। इन खनिजों और पत्थरों के खनन ने लाखों लोगों को रोजगार प्रदान किया है। साथ ही विभिन्न किलों, महलों और कई ऐतिहासिक विरासत की उपस्थिति के कारण यह क्षेत्र पर्यटन उद्योग के लिए भी महत्वपूर्ण है। यहाँ के राजसी किलों की खूबसूरती हर साल लाखों पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करती है। इसके अलावा अरावली पर्वतमाला का पारिस्थितिकी तंत्र भी बहुत ही विविधतापूर्ण है। यहाँ की वनस्पति और जीव जंतुओं की प्रजातियाँ इस क्षेत्र की भौगोलिक विविधता को दर्शाती हैं। इस क्षेत्र में शुष्क पर्णपाती वन, घास के मैदान और थोर वन पाए जाते हैं, जो विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं के लिए आवास स्थली का कार्य करते हैं। इस पर्वतमाला में अवैध खनन कई वनस्पतियों और जीव जंतुओं के पर्यावास के लिए एक बड़ा संकट खड़ा कर रहा है। इन सब के अलावा अरावली पहाड़ियों का भौगोलिक और जलवायुीय महत्व भी बहुत अधिक है। अरावली पर्वतमाला की उपस्थिति उत्तर पश्चिम यह पर्वतमाला ठंडी हवाओं को अवरुद्ध करती है और इस क्षेत्र में वर्षा के पैटर्न को भी प्रभावित करती है। साथ ही इस क्षेत्र में कई जल स्रोत हैं, जैसे कि झीलें और नदियाँ, जो आसपास के क्षेत्रों के लिए जलापूर्ति का महत्वपूर्ण स्रोत हैं। चूँकि Rajasthan रेगिस्तानी क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ऐसे में इस क्षेत्र में पानी की उपलब्धता भूमिगत जल स्तरों और जल संरक्षण के लिए और भी महत्वपूर्ण हो जाती है। ये पहाड़ियाँ प्राकृतिक रूप से वायुमंडलीय धूल को फिल्टर करने और वर्षा जल को संचित करने में मदद करती हैं, जिससे वायु और जल शुद्धिकरण में सहायता मिलती है। ये कुछ प्रमुख बिंदु हैं जो अरावली पर्वतमाला के भौगोलिक महत्व को दर्शाते हैं।
अरावली पर्वतमाला के महत्व को देखते हुए निष्कर्ष तौर पर कहा जा सकता है कि पर्वतमाला के संरक्षण के लिए Supreme Court का फैसला स्वागत योग्य कदम है। ये पर्वत श्रृंखला भारत की भौगोलिक संरचना का प्रमुख और अत्यंत महत्वपूर्ण हिस्सा है, या यूं कहें कि ये पर्वतमाला Rajasthan और इसके आसपास के क्षेत्र की लाइफलाइन है। इसके क्षरण से भारत की समस्त भौगोलिक संरचना तो प्रभावित होगी ही, लेकिन सबसे अधिक हानि इसी क्षेत्र को होगी। अरावली पर्वत पृथ्वी की प्रारंभिक संरचना का साक्ष्य है। इसके अध्ययन से पृथ्वी के प्रारंभिक युगों की कितनी ही और भी जानकारियां प्राप्त की जा सकती हैं। साथ ही इन पर्वतों के क्षरण से Delhi समेत अनेक स्थानों पर जल संकट की समस्या उत्पन्न हो जाएगी। ये पर्वत Delhi, Haryana, Rajasthan और गुजरात में जल संरक्षण का प्रमुख स्रोत हैं। ये पर्वतमालाएं कई जीव जंतुओं और वनस्पतियों का घर हैं। इनके क्षरण से इस क्षेत्र की जैव विविधता पर बड़ा संकट आ जाएगा, जिससे पारिस्थितिक असंतुलन की स्थिति भी बन सकती है। संक्षेप में कहा जाए तो इस पर्वतमाला के क्षरण से ऐतिहासिक, भौगोलिक, पर्यावरणीय, सांस्कृतिक और आर्थिक हानि होगी। इसलिए आवश्यक है कि इस पर्वत श्रृंखला के संरक्षण के लिए जरूरी कदम उठाए जाएं, स्थानीय लोगों में इस पर्वत के महत्व के प्रति जागरूकता फैलाई जाए और उन्हें इसके संरक्षण के लिए प्रोत्साहित किया जाए। साथ ही पर्वतमाला के संरक्षण के लिए सख्त नियम कानून भी बनाए जाने चाहिए, जिससे क्षेत्र में किसी भी प्रकार की अवैध गतिविधि को नियंत्रित किया जा सके। तो व्यूवर्स, आज की चर्चा के लिए इतना ही। चलिए चर्चा को विराम देते हुए नोट करते हैं आज का सवाल। अरावली पर्वत के क्षरण से भारत की भौगोलिक संरचना और जलवायु स्थिति गंभीर रूप से प्रभावित होगी। कथन की समालोचनात्मक समीक्षा कीजिए।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।